हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल बाजू को कट करने के लिए सबसे पहले कपरे को फोर फोल्ट में लेंगे यह देखी इस प्रकार से यह अस्तर का कपरा है में फैब्रिक जो है वो हम बाद में कट करेंगे पहले फैब्रिक की लंबाई हम 11 इंच लेंगे और इसकी चौराई हम 8 इंच लेंगे देखे इस प्रकार से जितना भी आपके फिटिंग करके आती हो साइच उससे 1 इंच एक्स्ट्रा लेते हैं जो कि हमरे स्टिच में जाता है जैसे कि मैं 5 इंच पे नीची नीची का जो पार्ट है वो स्टिच करने वाले हैं तो 6 इंच लेंगे और 11 इंच जो लंबाई लिया हो था कपरे का तो अब 8 इंड हाफ इंच आपको यहां से लेना है और उपर के तरब से इसे गुलाई में मार्क कर लें इस प्रकार से और मार्क करने के बाद यह दोनों जो हमने मार्क नीचे का साइट किया हुए उसे आपस में मिला लेंगे इस तरीके से आप मार्क कर लें और आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बैल आइकन प्रेस करना ना भूले जिसे मेरे वीडियोज की नोटिपिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके अब इसे आपको कट कर लेना है और वीडियो को प्लीज लाइक भी कर दे और अपने दोस्तों में सेयर भी करे इस तरीके से आपको कट करना की अब इहां मीं कुछ इसमें डिजैन बनााओंगी ज़से आई यंड़ी बाज़ू होता है तरीके से यह CH-ved इस दो इंच अपको ले पहले और इसे लाश्ट का जो पाँट है उसमें आपको गुलाई में मिला लेना है इसके बाद इसे आपको कट कर लेना है कट करने के बाद यह इस तरीके कहा जाएगा अब सीम ऐसे ही आपको मेन फैबरिक को भी कट कर लेना है हमारा मेन फैबरिक है इसे आप इसी तरीके से कट कर ले कट करने के बाद इसे स्टिच करना है इतना याद रखे कि जो मेन फैब्रिक है उसका सीधा वाला जो पार्ट है हम उपड की तरफ रखेंगे और इस तरीके से आपको स्टिच कर लेना है स्टिच करने के बाद छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं इतना ध्यान दे कि आपके जो इस्टिच किये हैं वो धागा कट नहीं होना चाहिए सिर्फ उसके जस्ट आगे आपको छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं अब यहाँ इसे उल्टा सिधा करके और यहाँ एक सिलाई और लगा लेने यह बाजू रेडी हो चुका है अब मैं थोड़ा और इसे अच्छा लुक देने के लिए यह लैस यूज कर रहे हूँ यह उप्सिनल है आप चाहे तो यूज नहीं भी कर सकते हैं यह देखे काफी प्यारा लगेगा यह लगाने के बाद काफी कुपसूरत लग रहा है अब इसे आपको अपने साइच के अकॉर्डिंग इसे फिट करना है इस तरीके से आपको फोल्ड करके और इसे फिट कर लेना यह मैंने फिट कर लिया हुआ है अब मैं सीधा करके आपको दिखा रही हूँ देखे काफी अच्छा लुक आएगा जब आप इसे पहनेंगे तो एक नया लुक आएगा अब इसे आपको ब्लाउज में फिट करना है और ब्लाउज का जो वीडियो है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी आप वहाँ से जरूर देखे इस तरीके से फिटिंग करनी होती है इसके अंदर इस तरीके से इसको डालके और बस इसे गुलाई में स्टिच कर ले यह बाजू आपका रेडि हो जाएगा देखे काफे प्यारा लग रहा है I hope मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें Thank you